नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में मैं आपके लिए लाया हूँ काफ़ी खास तरह की जानकारी, क्योंकि आज के सेशन में आपको मिलेगा Thunderblast से रिलेटेड जानकारी। जी हाँ दोस्तों, आज के सेशन में मैं ये नहीं बताऊंगा कि Thunderblast कौन-कौन से इंग्रेडिएंट से मिलाकर बनाया गया है या Thunderblast का benifits क्या है। इसके लिए बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियो हैं। इसके अलावा मेरे चैनल में भी विजिट कीजिएगा तो Thunderblast के इंग्रेडिएंट्स कौन-कौन से हैं, उनके हेल्थ benifits क्या हैं, Thunderblast का हमारे लिए हेल्थ benifits क्या है, इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ बहुत सारे। लेकिन आज की वीडियो में आपको Thunderblast के ऊपर जानकारी मैं देने वाला हूँ कि Thunderblast कैसे ही आपको यूज करना है। सबसे पहले मैं बता दूं थोड़ा सा एक ब्रीफ कि Thunderblast जो प्रोडक्ट है ये Asclepius Wellness Private Limited company का एक बेस्ट रिजल्टेंट प्रोडक्ट है। और आज की वीडियो में मैं इस Thunderblast प्रोडक्ट को, चूंकि ये लिक्विड फॉर्म में है और बहुत सारे भस्मों से मिलाकर बनाया गया है, इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़बरदस्त होते हैं। ये नैरो सिस्टम को भी सही रखता है। तो मैं आज की वीडियो में आपको बता रहा हूं कि Thunderblast प्रोडक्ट को आपको यूज कैसे करना है सही तरीके से। क्या आपको इसको गर्म पानी के साथ लेना चाहिए या गर्म दूध के साथ लेना चाहिए, आखिर कैसे लेना चाहिए हमको Thunderblast, कितनी मात्रा में लेना चाहिए, लेने की जब इस प्रोडक्ट को आप इस्तेमाल कर रहे हो तो इस्तेमाल करते समय क्या-क्या आपको सावधानियां बरतनी है इत्यादि, इन सारी बातों की हम चर्चा आज के वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि हम आज बताने वाले हैं आपको वीडियो में Thunderblast से रिलेटेड जानकारी। तो आइए दोस्तों फिर से एक बार स्वागत करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अनंत और आज के वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि Thunderblast प्रोडक्ट को कैसे लेना है। तो सबसे पहले हम पॉइंट पर आते हैं। Thunderblast जो प्रोडक्ट है उसकी खुराक क्या होनी चाहिए। यदि आप स्टार्टिंग फेज में हैं और पहली बार शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहले तो 5 एम एल से ही स्टार्ट कीजिए, क्योंकि Thunderblast जो प्रोडक्ट है इसकी तासीर काफ़ी गर्म है, है ना। तो तासीर गर्म है तो इसको ठंडी में ही इस्तेमाल करें, गर्मी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मात्रा जो है, खुराक जो है उसकी थोड़ी सी कम होनी चाहिए। ठंडी में इसको इस्तेमाल करें और स्टार्टिंग में 5 एम एल ही स्टार्ट करें। और इसको कैसे यूज करना है, किस चीज़ में इसको मिलाना है, क्या गर्म गुनगुने पानी में मिलाना है या गर्म दूध के साथ मिलाना है। कहा जाता है ऐसा कि Thunderblast प्रोडक्ट जब आप यूज कर रहे हो तो आपको दूध लेना बहुत ज़रूरी है, तो क्यों ना हम दूध के साथ ही इस्तेमाल करें इसको। जी हाँ दोस्तों, यदि Thunderblast प्रोडक्ट आप गर्म गुनगुने पानी के साथ ले रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप ले सकते हो। गर्म गुनगुने पानी के साथ आप लीजिए, लेकिन थोड़ी देर के बाद उस दूध का भी इस्तेमाल कीजिए, या आप गर्म गुनगुने दूध के साथ ही Thunderblast प्रोडक्ट को यूज कीजिए। आप जब दूध में मिलाइएगा तो दूध का कलर भी काफ़ी चॉकलेटी हो जाएगा, काफ़ी ज़बरदस्त उसका टेस्ट भी हो जाएगा और पीने में काफ़ी अच्छा लगेगा।
अब इसके बाद हम बात करते हैं कि जब हम Thunderblast स्टार्टिंग फेज हम ख़त्म कर लिए, फाइव एम एल जो इसकी खुराक है वो ख़त्म कर लिए, 10 से 15 दिन इसको यूज करना है इस तरह से। उसके बाद हमको एक्चुअल इसकी मात्रा क्या है, तो एक्चुअल मात्रा दोस्तों 25 से 30 एम एल है। आपको भोजन करने, खाना खाने के एक घंटे के बाद दिन में दो बार आपको एक सुबह ले लीजिए और एक रात में ले लीजिए। आपको 25 से 30 एम एल इस प्रोडक्ट को यूज करना है, या तो गर्म गुनगुने पानी के साथ, यदि गर्म गुनगुना पानी ले रहे हैं तो दूध जरूर ले लें, और या गर्म गुनगुने दूध के साथ इसको इस्तेमाल की <clears throat> करें। अब बात ये आती है कि जब हम इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसको कितने दिनों तक इस्तेमाल हमको करना है। चूँकि ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी ज़बरदस्त और रिजल्टेंट प्रोडक्ट है, तो हमको कितने दिनों तक इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले तो आप किसी हेल्थ एक्सपर्ट से इसकी सलाह ले लें, और इसको रही बात इस्तेमाल करने के लिए और इसके रिजल्ट के बारे में जानने के लिए, तो आप कम से कम 3 महीना तो इसको इस्तेमाल करें ही। इसके बाद जब इस प्रोडक्ट को आप यूज कर रहे हो तो आपको सावधानियां भी कुछ बरतनी है, जैसे खट्टे पदार्थ का इस्तेमाल नहीं करना है, यहाँ तक कि कोल्ड ड्रिंक्स हुए इनका इस्तेमाल नहीं करना है। दिन में कम से कम 3 से 4 लीटर जो पानी है आपको ज़रूर लेना है इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते समय। तो ये था कुछ जानकारी Thunderblast से रिलेटेड, कैसे यूज करना है। आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं इसी तरह की नई जानकारी के साथ नेक्स्ट नए प्रोडक्ट को कैसे इस्तेमाल करना है उसकी जानकारी के साथ। वीडियो में एंड तक बनाने के लिए आप सब लोग का धन्यवाद। मिलता है फिर से नए वीडियो में।